कि इसके बाद में नेक्स जो सेग्मेंट है मारा हो मॉनोटोनल से पूरी समझना चाह रहे हैं तो उसमें यहीं समझना चाहेंगे कि डेरिवेटिव का उससे क्या का रिलेशन है अगर कोई फॉंक्शन इंक्रीजिंग है तो उसको हम डिफ्रेंशेट कर देते हैं तो वह से किस तरह से रिलेट करता है हम फॉंक्शन को यहीं करने वाले आगे कि फॉंक्शन को डिफ्रेंशेट करके फाइंड आउट करते हैं कि कब फॉंक्शन हम निकाल रहे कप फंक्शन इंक्रीजिंग है और कप इक्रीजिंग है तो पहले हम यह सम्झे डेरिविटिव से उसका क्या रिलेशन है तो रिलेशन बिट्वीन मोनोटोना सुटी और डेरिविटिव डेरिविटिव फंक्शन का यह है और मोन डॉना सुटी मिंस ट्री इन्क्रीजिंग है यह वो डोनों अपस में किस तरह से रिलेट करते हैं उसके बीच में क्या रिलेशन होता है हो देखे किस तरह से होगा कि अगर हम दा एब्रूसक्त एक्स और यह दिता टीटा एंड टेंटीटा मिंस अ स्लोप आप टेंजेंट लाइन इस इस दा सूप आफ टेंजेंट लाइन वनेगी उसका वस्ट दिखा रहा होता है उसकी टेंजेंट एक विसकी चीज़ को हमने भी बढुने धर किया यहां तो इह जो फ इस function में यह 10 ठीटा की value है मलब f-x को आप 10 ठीटा बोल सकते है function जो जैसे ही आप उसको differentiate करेंगे तो वो क्या provide करता है वो provide करता है slope of tangent line in general अगर आपने differentiate किया है तो value जनरल में मिलेगी और वहां का अगर curve पे कोई point अगर आप कर देंगे तो उस particular point पे जो टेंगे लाइन बनती है उस टेंगे लाइन का slope वो दिखाएगा ठीक है ना तो अब देखिए कि बेसिकली टिग्नोमेटिल से हम क्या जानते है कि टेंटीटा की value यहां पर पॉजिटिव होती टेंटीटा ग्रेटर देन जीरो होता है जीरो से पाइवाइटू अभी आप जीरो पाइवाइटू चोड़ दीजे दो पॉइंट चोड़ दीजे इसके बीच की बात करते है इसमें टेंटीटा होता है greater than 0 आइट और इसमें टेंटीटा इसमें होता है negative 2nd quadrant में 10 टेंटीटा नेगेटिव होता है ठीक है तो हम इसको जब 10 टीटा को हम यह लिखी रहें एप डैस एक षेक वाल तो यहां पर मैं लिख दूँं एपड़ देंश च्या होगा इंक्रीजिंग है तो यह 0 से 5y2 क्या हुआ टेंटीटा पॉजिटिव बनाने का मतब यह वा कि कर्व इंक्रीजिंग था यहां पर यह इसा होगा कि यह कर्व इंक्रीजिंग है इसमें टेंगल यहां पर आप बनाएंगे so this will be the acute angle मना रही होगी यहाँ पर आप बनाएंगे to acute angle है यहाँ पर 10-0 line बनाएंगे this is again acute angle और उस तरह बनाएंगे तो यह acute angle बनाएगी so tangent line जो angle होगा उसका theta वो angle होगा between 90 and 0 degree between 90 and 0 degree वो angle create कर रहा होगा तो ठीक है उसमें 10 theta को हम बोलते हैं 10 theta positive होगा तो 10 theta के लिए जो word दूसरा यूज़ी आता है 10 theta के लिए f dash x है तो f dash x को हमने लिख दिया greater than 0 होगा और देखिए यही relation हो गया यह देख रहे है आप function क्या है increasing continuously चल रहा है तो अगर increasing चल रहा है तो उस increasing function की किसी भी point पे यदि टैंजिल लाइन अगर ड्रॉ करेगा तो वो इस टैंजिल लाइन का slope 0 से 90 के बीच में होगा तो फिर हमने उसके लिए एक नया language यूज़ कर लिया हमने बोल दिया कि उसमें ठीक है ऐसा बोल देते है टैंटीटा इसमें greater than 0 होगा तो टैंटीटा वर्ड को नहीं लिख करके फांक्शन की डैरेक्ट अब आप से क्या यूज़ कर वा रहा है तो वह स्टेट पर और यह लेंग्वेज लिख देता है कि एप्डैस एक्स गड़ देन जीरो होगा इस चीज़ को हाइट कर देता है यह हम जानते हैं उसकी वराबर होता है लेकिन अब क्या कर लेता डैरेक्टली हखर फंक्शन इंक्रीजिंग है खर फंक्शन इनक्रीजिंग है प्रीजिंग का आएगी अगर फंक्शन डिक्रीजिंग है तो डेरीवेटिव की वैलु के आएगी तो हो नहीं है देखें आप ग्राफ से हम इसको समझ लेते हैं की ऐसा क्यों होता है कि यह देखिए यह ग्राफ हमने बनाया है डिक्रीजिंग का ग्राफ है और अगर इसके किसी भी पॉइंट पर युटान अगर खेची जाएगी तो उसका एकसे प्रेंगल होगा पाइबाइट टू पाइट तो उसकेस में जो टैन ठीटा आमने लिखा टैन ठीटा होगा नेगेटिव यह हम उसको टैन ठीटा वर्ड यूज नहीं करना चाहते हैं तो ठीक है मत कीजिए आप उसमें एब्डेस एक्स लिख दीजिए तो कि यह तो हमें पता ही है एब्डेस एक्स क्या होगा एप्डेस एक्स निगिति होगा सो इस इस दर इलेशिए है रडग सो वी कैन रेलेट इस तो हम डायरेक्ली समझ सकता है अगर किसी फंक्शन को आपने इदिफिरेंशेट किया और उस जो जो गीवन इंटर वाला पर्तिकुलर कोई इंटर वाले गिवन में हम चेक करेंगे कि उसके पूरी डामें में 국 pitch ay जो जो कर देचराँ जया हो Waar वही है पॉए पॉइंट इस इस्तिमिंगेंने अभी हम बात उसकाpielt कि बहुत हो की जिरौ पर अगर माण लीजी कोई फंग्चन कर भी गया तो इसमें उसमें यहां पर इस पॉइंट पर लाइन वर्टिकल आ गई यहां पर आ गया तो उसमें दोनों पॉइंट्स पे नौट इपाइंड होगा ठीक है तो अगर एक्स जीरो इसको भी इंक्लूड कर लेता है तो भी हम यहां पर इंक्रीजिंग वर्डियूस करेंगे और एक्वल जीरो औ होगा तो सेम जो एस पर डेफिनिशन हमने यूज किया तो उसकेस में डिक्रीजिंग होगा ठीक है और अगर एक्वल भी होल करें पिलिटी भी होल करें ठीक है यह भी हम बात को समझेंगे कि इक्विलिटी डिस्क्रीट पॉइंट्स पे पोल कर रही है या वो कंटिनिस्ली में उसमें दिया हुआ फंक्चन है तो उसमें वो कर रही है तो वहां पर भी फ़र्क आता है उसको मैं पूरे ग्राफ से आपको बताऊंगा कि डिस्क्रीट पॉइंट होने लेने का क्या मतलब है और जो डॉमें गिवन है उसमें कंटिनिस अगर ग्राफ अगर पैरललल से रिलेट कर दिया और यह आपस में दोनों का रिलेशन आ गया यह आप फर्सक्वारें टिग्नोमेट्री से से जानते ही थे और इसको हम जानते थे क्या होता है तो इसको समझा ठीक है इसके बाद हम इसको पूरा ग्राफिकल एप्रोच पर ले लेते हैं ग्राफिकल ही साथ बताएंगे हैं कि यहां हम बात को समझ चुक है कि डिफ्रेंशेट करने का मतलब क्या होता है तो देखिए सारी बात को जो हम ग्राफिकली ले रहे हैं खag्र lifes Climate upside को समझा रहे है ग्राफिकली अ मॉनोट्रिक फंक्षन को मॉनोटाउन शटी कराइं ग्राफिकली इसमें क्या क्या कंडिशन हो सकती है तक इस तरह से यथी ऐसा आजाए तो फंच्चं की यह कंडिशन हा रहे हैं उनसे फरक नहीं पड़ता है ग्राफ में कि खाली increase कर रहा decrease कर रहा है ठीक है और दो points दिये हुए हूं suppose x equals to a और b let's say it is cf और x equals to b point ठीक है इस तरह से दिया हुए तो इस position में यहां पे f dash x क्या होगा f dash x is strictly greater than 0 और इस जागे पर f dash x जो है equal to 0 होगा और यह जो function दिया हुए x equals to a c c के बीच में यह particular function यह function जो होगा that will be f dash x is greater than equal to 0 so we will say that this is the increasing function this is increasing function right और यह जो function है suppose x equals to a और x equals to b के बीच में गिवन है और यहां देख रहे है की कोई भी टेंजिल लाइन दो करेंगे so that will be greater than 0 so this is f dash x is greater than 0 जेकर नहीं and it is known as a strictly increasing strictly increasing function इसके बाद में यह थीसा ग्राफ है इन में कॉन के वीटी जोगी है कॉंकेजिंदी चेंज हो गई है तो उससे कोई फरक नी पढ़ने वाला वह तो ग्राफ जो है इंवा इंक्रीज कर रहा है करी रहा है आप देख रहे हैं छोटी मिलेगे और एक्स की बड़ी वैल्यू ले ले अगर इंक्रीजिंग है तो इसमें भी आएगा एफ दैसे इसमें भी गेड़े देन जीरो होगा और इस विल भी में कुछ पाइंट्स पे सिंगल पाइंट से यहां तक ग्राफ इंधे बना और उसकी बाद में समें पॉइंट मिल रहे हैं तो यह दिस्क्रीट पॉइंट्स होगे इस पॉइंट्स आर नोंगे डिस्कृइट पाइंट्स discrete points means कुछ अलग-अलग single single point है जो कि x-axis के parallel चल रहे हैं suppose so these single points are known as the discrete points और एक होता है कि आपको interval देदे मान लिजाए for example x equals to 2 से 5 के बीच में continuously आप graph बनाओ तो वो continuously graph बनता है यह वाला तो यह continuous graph है यहां पर तो हम लगों points ले सकते हैं इसके बीच में ठीक है लेकिन अगर discrete point है तो वो single point पर ही सारा उसका discussion करना होता है ठीक है ना so this is also f dash x is greater than equals to 0 लखेंगे यहां पर क्योंकि in points पर equality hold कर रहे है if f dash x f dash x is greater than equals to 0 वेर एक लेंग में यह important point है यह में इसे ध्यान रखना होता है यह जो बात लिखना हों है कि f dash x is greater than equals to 0 वेर एक्विलिटी holds at discrete points discrete points then f x is strictly increasing strictly increasing तो यह कंडिशन हमने लिखी f dash x is greater than equals to 0 और फिर आगे इसमें और condition attach कर दी है कि इसमें equality कब होल कर रहे है खाली discrete points पर ही equality होल कर रहे है तो ऐसे functions को भी हम strictly increasing कहते हैं increasing word use नहीं करेंगे increasing तब यूज करेंगे जो पूरा complete domain दिया हुआ complete domain जिसमें graph बना हुआ है उसमें graph increasing चले या equal continuous line भी आ जाए तब आप directly बोल सकते हो कि हाँ इस part में function increasing है जो यह चीज लिखी है यह graph continuously increase किया और उसके बाद में continuously यह parallel to that चल रहे है so this graph is called the increasing only यह graph जो है यह इस तरह से नहीं है यहाँ पर गड़बड है इन points को मैंने बताया these are the discrete points अब हम इसके बाद में इसमें लिलेंगे function जब decrease होता है तब ठीक है ना यह तीन graph थे आपके increasing के basically और इसके बाद decreasing के तीन graph है इस तरह से आएंगे suppose function के graph ऐसे हूँ कि यहाँ पर function ऐसा चला फिर यह decrease कर गया यह function ऐसा है कि यह continuous जो इस तरह से decrease कर रहा है इस तरफ से यह ऐसा भी ले सकते हैं इसमें कोई फरगनी पड़ता है this is also the decreasing function right यह इन में खाली दोनों में concavity का change है concavity जे कोई फरगनी पड़ता function को decreasing है तो वो रहेगा concavity अफवर्ड या डाउनवर्ड कैसी भी हो concavity अफवर्ड हो concavity डाउनवर्ड हो तो उससे कोई फरगनी पड़ने वाला ठीक है इस particular function को हम बोलेंगे f-x is less than equals to 0 यहाँ पे आपको f-x equal to 0 मिल रहा है f-x negative मिल रहा है इस पार्ट में तो हम बोलेंगे कि f-x is less than equal to 0 and it is called the decreasing function and this function is a decreasing function confirmed जो equality hold की है वो continuous part में की है उसका जो पूरा domain दियावा है उसमें continuous चल रहा है ति यह decrease कर रहा है इसके बाद इस पर आईए इस particular function में f-x is called the strictly strictly decreasing function right this is strictly decreasing and this is also f-x negative so this is strictly strictly decreasing function this is also strictly decreasing function किस तरह से होगा हाँ अब यहां पर वह भी बात करनी है में कि हम जो डिस्क्रीट पॉइंट्स पे एक्विलिटी अगर होल करता फंक्चन और उसकेस में क्या बोलते हैं यहां पर ऐसा हो सकता है कि कोई फंक्चन ऐसा हो ठीक है यह एक इस हमेशा बनता है ज्यान रखेंगे कि कि यहां कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिन पर की वह स्टेट जा रहा है कि उसके बाद वो कंडियूसली डाउन होना स्टार्ट हुआ ठीक है तो दोनों कंडिशन बना रहा है इसमें यह डिस्क्रीट पॉइंट्स है ठीक है सब्स एक्स इस लाज दन एक्वाल टू जीरो और बोलेंगे एक्विलिटी होल सेट डिस्क्रीट पॉइंट्स डिस्क्रीट पॉइंट्स तो एफेक्स इस स्ट्रिक्ट्ली स्ट्रिक्ली डिक्रीजिंग इस कंडिशन में इसको बोलेंगे यह स्ट्रिक्ली डिक्रीजिंग है रीजन क्या है कि यह कंटिनिसली पूरे डॉमें में कंटिनिस ग्राफ नहीं चला रहा है कुछ पॉइंट्स पे यही पॉइंट्स होते हैं इनी को डिस्क्रीट पॉइंट बोलते हैं कि डिस्क्रीट पॉइंट्स कहने का मतलब एक सब्सक्राइब पॉइंट होगा फिर उसके बाद अगला पॉइंट दूसरा लिया इसने फिर नेक्स्ट तू नेक्स इस तरह से लिया उस लाइन को यहां पर उक्विलिटी ओल करता हो इसको हम काउंट करेंगे इसकी डिक्रीजिंग में नहीं के डिक्रीजिंग में जबकि यहां कंडिशन इसने दिखाई इस तरह से तो हमेशा हमें डिस्क्रीट पॉइंट्स को इसमें देखना पड़ता है अब इसके बाद में हम एक और ले का ड़के इसमें मैंने जितने भी ग्राप बनाए इसमें सबस्केश का दिया और जिखा दिया कि और दिखा दियां है कि कुछ पार एक लाए की कॉस्टेंट फंक्च्चनय में क्या होता है अगर केला कॉस्टेंट्स इफंचन्स चाओ और तो तो वो यह है ते सिंगल कॉंस्टेंट फंक्शन की बात कर रहे हैं कि इसा कप लेंगें उप्सकीश Losin क्या बोलेंगे मैं आ किके लास्ट ग्राफ इसका बना लेते हैं यह फंक्शन गिवन हैं और यह कुछ इंतर्वल इंटर्वल सपोस्ट गिवन है इंटर्वल को भी आई गिवन है पॉस्ट इंटर्वल आई में वह आपको दियावाय की चलता है इसका हम डेरिवेटिव करेंगे तो डेरिवेटिव जीरो आ जाएगा तो इसके साथ में अगर इंक्रीजिंग पार्ट लग रहा होता है तो में इंक्रीजिंग में लिख देते हैं इसके साथ अगर डेरिजिंग वाला पार्ट अटेस्ट होता थे यह दोनों सिच्वेशन को आप अच्छी तरह जानते हो कि एक ग्राफ अगर ऐसा दिया हो हो कुछ पार्ट में चले और डि पर दिक्रीजिंग चला तो दोनों को मिक्स करके हमने यहां लिखा इस पूरे इंटरवल में यहां से लेके इस पॉइंट से इस पॉइंट तक वो डिसक्राइब और यह ग्राफ यहां कंडिनियूस ही है और ऐसा भी था सेगेंड पॉइंट यह था कि पुछ पार्ट में ग्र जीरो तो उसको उसको कमाइंड लिख देते हैं अब्स एक्स प्लट टू जीरो अगर आप ऐसा लिख देता है इस में हमने बूला इसके लिए बोला डिक्रीजिंग है ठीक है इसके लिए हम बोलेंगे कि यह फंक्चन जो है इंक्रीजिंग इस पार्टिक्लर फंक्चन इस एक इंक्रेजिंग फॉंच्छा रइट को स्टेंट वों क्या बोले तो कॉंस्टेंट फंक्षन जो होता है प्रिक्ला फंक्षन होता है इस फंक्षन के लिए जब ऐसी लेंग्वेज यूज आती है और इसमें जो पर्टिकुलार डामेन वह भी आपको कोई इंटर्वल गिवन उसमें पार्ट में आपने इसको कंटिनियूस ड्रॉ किया है इसे अलसो दा कंटिनियूस तो इडिस कॉल आइधर आइधर इंक्रेजि मतलब इंक्रीजिंग भी है इंक्रीजिंग या फिर इंक्रीजिंग भी है तो दोनों वर्ट यूज कर रहा है या तो उसको इंक्रीजिंग बोलो या डिक्रीजिंग बोलो अब पॉइंट क्या रहा तेकि इंपॉइंट पॉइंट है पॉइंट यह रहा कि अगर यह जो पर अकेला आ जाए तो अकेला आ जाए तो हम यह सा बोलेंगे फसे जिका लिए इस और इंपर इंक्रिजिंग और इस डिक्रिजिंग ओ सकता है यहा पे तो उसको increasing में count करो या फिर इसको decreasing में count करो और वर्ड लगा देंगे वीच में तो यह हमने इसकी लिए graphical approach यह सारे functions को हमने समझा कि किस तरह से इसमें कब हम increasing बोलेंगे कब decreasing बोलेंगे discrete points क्या होता है continuous domain क्या होता है और उसमें function कब जो है increasing decreasing अब बताते हैं इसके बाद में हमें देखने वाले हैं test of monotonicity how to find where the function is increasing and decreasing जो derivative test होता है इसका उसके बाद में वही लेने वाला हूँ test of monotonicity झाल झाल क्यां झाल हम तो झाल है झाल